Good afternoon all students. Today we discuss about your next topic scorpion या पेलिमियस या बिच्छू। ठीक है, अभी तक बेटा ये अपन पढ़ चुके थे, इससे पहले वाला जो टॉपिक अपन ने पढ़ा था, ठीक है, वो क्या पढ़ा था अपन ने? प्रॉन पढ़ा था। क्या पढ़ा था? प्रॉन पढ़ा था। प्रॉन या पेलीमोन के अंदर अपन ने क्या देखा था? प्रॉन या पेलीमोन के अंदर अपन ने क्या क्या देख लिया था कि प्रॉन का क्लासिफिकेशन क्या है, उसका रेस्पिरेटरी सिस्टम कैसा है, उसका डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा है, और उसका और उसके अपन ने दूसरे टाइप के क्या देखे थे, अपन ने सिस्टम देखे थे। ठीक है, देखिए सब अपन ने जब बात करी थी शुरुआत में, जब अपन स्टार्ट कर रहे थे ऑर्थोपोडा को, किसको? ऑर्थोपोडा को एक बार फिर रिवाइज कर दे रहा हूँ। एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था वॉन सीबॉल्ट। क्या था? वॉन सीबॉल्ट। इन्होंने क्या है इस नॉन कॉर्डेटा या अकशेरुकी के बारे में क्या है, अकशेरुकी के बारे में बताया था। अपनी बुक है अपना जो बीएससी, बीएससी सेकेंड ईयर का जो फर्स्ट पेपर है जिसका नाम क्या है, नॉन कॉर्डेटा। ठीक है, उसके बारे में अपन पर्टिकुलर क्या करेंगे, एक एक ऑर्गेनिज्म को लेकर के उन ऑर्गेनिज्म का क्लासिफिकेशन देखेंगे, उनके ऐसे कौन से कैरेक्टर्स हैं जो क्या है उनको अन्य जीवों से या अन्य फाइलम से क्या करते हैं, अलग करते हैं। इसके बारे में अपन स्टडी करेंगे। ठीक है, इससे पहले अपना एक ऑर्गेनिज्म पूरा हो चुका है जिसका नाम क्या है, प्रॉन। प्रॉन ने, प्रॉन को अपन कंप्लीटली पढ़ चुके हैं, प्रॉन को अपन कंप्लीटली पढ़ चुके हैं, झींगा। ठीक है, झींगा का फुल्ली डिटेल्ड अपन ने पढ़ लिया है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आज अपन शुरू करेंगे जो टॉपिक, उसका नाम क्या है, स्कॉर्पियन, पेल्मियस या बिच्छू। देखो एग्जाम में इन तीनों नामों में से क्या है, एक नाम आ सकता है, पेलिमियस भी आ सकता है, स्कॉर्पियन भी आ सकता है और बिच्छू भी आ सकता है। ठीक है, तो इसी के आधार पर आपको क्या करना है, क्वेश्चन करने हैं। अपन ने जब भी कोई ऑर्गेनिज्म पढ़ा है, चाहे वो फर्स्ट ईयर के अंदर पढ़ा हो अपन ने, ठीक है, तो अपन ने सबसे पहले क्या देखा है, उसका क्लासिफिकेशन देखा है। क्या देखा है? क्लासिफिकेशन। ठीक है, तो सबसे पहले अपन बात करते हैं इसके वर्गीकरण की। किसकी बात कर रहे हैं अपन? इसके वर्गीकरण की। किसकी वर्गीकरण किसका देख रहे हैं अपन? स्कॉर्पियन का। इसको कौन से फाइलम में रखा गया है, ऐसे कौन से कैरेक्टर्स हैं जो इनको, इसको क्या है, इस क्लास के अंदर रखते हैं, इस ऑर्डर के अंदर रखते हैं, इस जीनस के अंदर रखते हैं, और ये इसकी क्या है, स्पीसीज है। ये डिटेल से अपन पढ़ेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो सबसे पहले जब अपन बात करते हैं इसके सबसे पहले जब अपन बात करते हैं इसके किसकी, फाइलम की। क्या है? फाइलम की। फाइलम जो ऑर्थोफो-, ऑर्थोपोडा था, क्या था? फाइलम जो ऑर्थोपोडा था, ऑर्थोपोडा के अपन ने कैरेक्टर्स देखे थे कि जितने भी ऑर्थोपोड्स होंगे उनके अंदर जो सिमेट्री होगी, जो सिमेट्री होगी वो कैसी होगी? बाइलेटरल होगी। कैसी होगी? द्विपार्श्व समिति रखेंगे। कौन? जितने भी ऑर्थोपोड्स हैं वो समिति कैसे रखेंगे? द्विपार्श्व समिति या बाइलेटरल सिमेट्री रखेंगे। बॉडी क्या है? त्रिस्तरीय होती है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होती है। कैसी होती है? त्रिस्तरीय होती है। बात करते हैं इसकी कर रहे हैं क्योंकि इस अब ये जो सारे कैरेक्टर्स हैं वो सारे के सारे कैरेक्टर्स किससे मिल रहे हैं? इस स्कॉर्पियन से इसके अंदर मिल रहे हैं। ठीक है, अब देखिए अगला क्या है, इनका जो शरीर है वो खंडयुक्त होता है। कैसा होता है? खंडयुक्त होता है, यानी कि बॉडी क्या होगी? बॉडी खंडों में बटी हुई रहेगी। ठीक है, ये देह गुह्य होते हैं, सिलोमेट होते हैं। कैसे होते हैं? सिलोमेट होते हैं। और जो बॉडी होती है, बॉडी का जो ऑर्गेनाइजेशन होता है वो कैसा होता है? शारीरिक जो शारीरिक जो संगठन होता है, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होता है, वो ऊतक अंग स्तर का जो टिश्यू, जो ऑर्गन लेवल का क्या होता है, इनका जो बॉडी का ऑर्गेनाइजेशन होता है वो कैसा होता है? ऊतक अंग स्तर का होता है। ठीक है, इसी कारण तो ये सारे के सारे कैरेक्टर्स किससे मिल रहे हैं? इससे स्कॉर्पियन के कैरेक्टर्स हो गए। ठीक है, क्लास की बात करते हैं। क्लास की जब अपन ने बात करी थी, इससे पहले वाली जो क्लास थी अपन ने ऑर्थोपोडा की क्रिस्टेशिया ली थी। क्या ली थी? क्रिस्टेशिया ली थी। क्रिस्टेशिया के अंदर कौन था? अपना प्रोन था। अगली जो क्लास आती है वो अपनी क्या आती है? अरेक्निडा। क्या आती है? अरेक्निडा। अरेक्निडा क्लास के स्पेशल कैरेक्टर्स कौन से होते हैं? ये स्थलीय होते हैं। कैसे होते हैं? ये प्राणी जो होते हैं वो कैसे होते हैं? स्थलीय होते हैं। और अपन ने देखा था इससे पहले कि जो प्रोन होता है वो प्रोन कैसा है? स्थलीय हो सकता है, वायवीय हो सकता है और जलीय भी हो सकता है। ठीक है, वायवीय इनके ये स्थलीय होंगे। और जो श्वसन होता है वो कैसा होता है? वायवीय श्वसन होता है। कैसा श्वसन होता है इनके अंदर? वायवीय श्वसन होता है। इनके शरीर पर क्या है? चार जोड़ी पाद पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? चार जोड़ी पाद पाए जाते हैं। ठीक है बेटा जी, अगला जो बात करते हैं इसको, इसके ऑर्डर की, इसके जो ऑर्डर की बात करते हैं, स्कॉर्पियोनिडा। क्या है ऑर्डर इसका? क्या है? स्कॉर्पियोनिडा। ठीक है, स्कॉर्पियोनिडा के अंदर क्या होगा? इसको स्कॉर्पियोनिडा के अंदर रखने का रीजन क्या है? क्योंकि ये जो रेस्पायरेशन करते हैं वो किसके माध्यम से करते हैं? पुस्तक फेफड़ों के माध्यम से ये क्या करते हैं? रेस्पायरेशन करते हैं। ठीक है, तो अपन बात करते हैं स्कॉर्पियन के अंदर या पेलिमनियस के अंदर या बिच्छू के अंदर जो श्वसन का जो ऑर्गन होता है वो क्या होता है? बुक लंग होता है। क्या होता है? बुक लंग होता है। क्या होता है? बुक लंग होता है। ठीक है, जीनस की जब अपन बात करते हैं, जीनस क्या है इसका? पेलेमनियस। क्या है? पेलेमनियस। ठीक है, या स्कॉर्पियन। क्या है? स्कॉर्पियन। स्कॉर्पियन या पेलिमनियस। स्पीसीज की बात करते हैं, अगला जो अपना आता है क्लासिफिकेशन में स्पीसीज आता है, इसकी जाति आती है। इसकी जाति कौन सी है? स्वयंमर्डेनी। कौन सी है इसकी जाति? इसकी जाति कौन सी है? स्वयंमर्डेनी। तो स्कॉर्पियन की, स्कॉर्पियन या पेलिमनियस की जो जाति पढ़ रहे हैं, स्पीसीज पढ़ रहे हैं, वो कौन सी है अपनी? स्वयंमर्डिनी। कौन सी पढ़ रहे हैं अपन? स्वयंमर्डिनी। ठीक है, ये कैरेक्टर्स जब भी कोई ऑर्गेनिज्म की अपन स्टडी करते हैं तो उस ऑर्गेनिज्म की स्टडी से पहले अपने को ये पता होना चाहिए। ठीक है, कहते हैं ना कि जब मकान की नींव ही क्या होगी, अगर कमज़ोर होगी तो वहाँ पर क्या है, मकान थोड़ी ना बना, वो मकान ज़्यादा दिन तक थोड़ी ना टिकेगा। इसलिए इसको अपन नींव मान सकते हैं। ये जो अपना जो क्लासिफिकेशन है, अगर याद है इस क्लासिफिकेशन के जो करेक्टर्स है, जैसे फाइलम ऑर्थोपोडा के बारे में आप जानते हो, ठीक है, और इसके बारे में, इसकी क्लास के बारे में जानते हो, तो आप कुछ तो लिख सकते हो। ठीक है, स्पीशीज एक बार फिर से बोल दे रहा हूँ, phylum Arthropoda, class Arachnida, order Scorpionida और जीनस पेलेमनियस और स्पीसीज स्वेमर्डिनी। क्या होगी? स्वेमर्डिनी। ठीक है, अब ये जब क्लासिफिकेशन जब अपन पूरा करते हैं उसके बाद में क्या आता है, अगला जो करेक्टर आता है वो क्या आता है, हैबिट एवं हैबिटेट, यानी कि इसका स्वभाव कैसा है और ये कौन से आवास के अंदर ये पाया जाता है। ठीक है, देखो ये प्राणी है, बिच्छू है, बिच्छू है अपन ने मेनली बहुत जगह देखा है। ठीक है, देखो बिच्छू कहाँ पर पाया जाता है, जहाँ पर क्या है, गर्मी ज़्यादा होती है, यानी कि जो गर्म प्रदेश है, गर्म प्रदेश है उनमें क्या है ये पाया जाता है, यानी कि ठंडे प्रदेशों में ये नहीं पाया जाता। ठीक है, और ये प्राणी कैसा होता है, रात्रिचर। कैसा प्राणी है, जब अपन बात करते हैं किसकी, अपन इसकी बात करते हैं अपने स्कॉर्पियन की, तो स्कॉर्पियन कैसा प्राणी है, रात्रिचर प्राणी, यानी कि नक्टोरियल प्राणी है। कैसा प्राणी है, पेलिमनियस नक्टोरियल प्राणी है। रात के समय में क्या करता है, बाहर निकलता है। ठीक है, और दिन में क्या है, ये दिन में क्या है, अपन ने देखा है कि जैसे अपन जब कोई काम चलता है, मकान वकान का टूट फूट होती है, तो दिन के अंदर ये क्या होता है, पत्थरों के बीच, ये पत्थरों के बीच की जो दरारें होती हैं उन दरारों के अंदर क्या है, ये छिपा हुआ रहता है। कौन, पेलिनियस। और प्राणी कैसा है, रात्रिचर। कैसा, कैसा प्राणी है, रात्रिचर। ठीक है, यानी कि रात के समय में क्या है, ये बाहर निकलता है। ठीक है, अगला जो अपना टॉपिक अगला जो पॉइंट आता है अपना, वो क्या आता है, इसकी एक्सटर्नल जो मॉर्फोलॉजी है, क्या है इस पेलिमनियस या पेलिमनियस या स्कॉर्पियन या बिच्छू की जो एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी है, ठीक है, एक्सटर्नल फीचर्स का भी पता होना चाहिए कि इसके एक्सटर्नल फीचर्स, जैसे अपन ने पहले प्रोन के बारे में पढ़ा था कि इसकी बॉडी क्या होती है, सेगमेंट में बड़ी रह, बटी रहती है, अपन ने देखा था ना सिफेलोथोरेक्स, ठीक है, और पीछे वाला पोर्शन क्या था, एब्डोमेन, ठीक है। ऐसे देखिए बाह्य संरचना या एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी की जब बात करते हैं अपन इसके अंदर, तो इसकी जो लंबाई होती है, इसकी लेंथ होती है, इसकी लेंथ कितनी होती है, पंद्रह सेंटीमीटर। कितना बिच्छू होगा ये, इसकी लेंथ कितनी होगी, पंद्रह सेंटीमीटर। कितनी होगी, पंद्रह सेंटीमीटर तक क्या होगा, ये लंबा होगा, ठीक है। अब देखिए इसका जो शरीर होता है बिच्छू की जब अपन बात करते हैं, इसके डायग्राम में अपन देख रहे हैं, इस डायग्राम के अंदर जब अपन देखते हैं बिच्छू की जो स्ट्रक्चर होती है, वो जो शरीर होता है, इसकी बॉडी होती है, वो कितने भागों में बटी रहती है, दो भागों में बटी रहती है। कितने भागों में बटी रहती है, दो भागों में इसकी बॉडी बटी हुई रहती है। सबसे पहला तो क्या होता है, सबसे पहला होता है, इसको बोलते हैं अग्रकाय या सिरोवक्स या सेफेलोथोरेक्स। देखिए इसके बारे में पांच से छह बार मैं क्या है बता चुका हूं, ठीक है। सिर और वक्ष यानी कि हेड, हेड वाला रीजन और वक्ष वाला रीजन, ये दोनों मिलाकर के किसको, किसका निर्माण करते हैं, सिरोवक्ष का, जिसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं अपन, सेफेलोथोरेक्स। क्या बोलते हैं, cephalothorax. Cephalic region plus thoracic region is equal to cephalothorax, ठीक है। तो ये सबसे पहली बात करते हैं अपन। सबसे पहला क्या आता है अपना, अनुकाय या सिरोवक्ष। क्या आता है, अनुकाय या सिरोवक्ष, ठीक है। यानी कि पहला वाला जो आगे वाला भाग हो गया उसको अपन क्या बोलते हैं, अपन क्या बोलते हैं, प्रोसोमा। इसका दूसरा नाम क्या होता है, प्रोसोमा। क्या होता है इसका दूसरा नाम, प्रोसोमा। इसका दूसरा नाम क्या होता है, प्रोसोमा। सबसे पहले बात करी थी अपन ने, पहला क्या है इसका, ले पहला क्या है इसका, अनुकाय या सिरोवक्ष या प्रोसोमा। यानी कि फर्स्ट जो पार्ट है इसका क्या है, इसका जो फर्स्ट पार्ट होता है, ठीक है, वो क्या होता है इसका, प्रोसोमा। क्या होता है, प्रोसोमा, ठीक है, या सिफेलोथोरेक्स, ठीक है।
प्रोसोमा के बारे में अपन बात करते हैं थोड़ा सा। तो ये जो भाग होता है प्रोसोमा, ये देखो आगे से आपको चपटा दिखाई दे रहा है। कैसा दिखाई दे रहा है? ये आगे से कैसा होता है? चपटा। ठीक है, प्रोसोमा या सिरोवक्स या अपन बात करते हैं अनुकाय, तीनों के तीनों क्या है, एक ही बात है। अनुकाय, सिरोवक्स या सिफेलोथोरेक्स या प्रोसोमा, ये चारों के चारों एक ही वर्ड के मीन हैं। ठीक है, तो ये जो भाग होता है वो कैसा होता है? चपटा भाग होता है, जो किससे, किस किस से मिलकर बना होता है? सिर और वक्ष से मिलकर बना हुआ होता है। यानी कि ये यहां से लेकर के और यहां तक वाला रीजन ये क्या कहलाता है? इसका प्रोसोमा कहलाता है। क्या कहलाता है? प्रोसोमा कहलाता है। ठीक है, जो जिसे अपन क्या कहते हैं, सिरोवक्स भी कहते हैं। ठीक है, इसमें क्या होता है, इसमें एक पूर्व मुखी तथा छह पश्चिमुखी खंड होते हैं। देखो, एक तो पूर्वमुखी खंड होता है और दूसरा क्या होता है, इसका पश्चिमुखी खंड होता है। यानी कि एक तो क्या होता है, इसमें पूर्वमुखी खंड होता है और एक कैसा होता है, इसके अंदर पश्चिमुखी खंड होता है। एक तो कैसा हो गया इसका, पूर्वमुखी खंड हो गया, और छह क्या होते हैं इसका, पश्चिमुखी खंड होते हैं। ठीक है, पूर्वमुखी मुख की तरफ हो गया और पश्चिमुखी मुख के पीछे की तरफ हो गया। ठीक है, अब बात करते हैं इसके अंदर जो इसके, इसके बाहर क्या है, क्या पाया जाता है, काइटिन का बना हुआ बाह्य कंकाल पाया जाता है। किसकी बात कर रहे हैं अपन, स्कॉर्पियन की। किसकी बात कर रहे हैं, स्कॉर्पियन की। स्कॉर्पियन के अंदर जो स्केलेटन पाया जाता है वो कैसा पाया जाता है, बाह्य पाया जाता है, और वो किसका बना होता है, काइटिन से मिलकर, काइटिन से बना हुआ होता है। ठीक है, इस प्रोसोमा वाले भाग के अंदर ही क्या है, दो से पांच जोड़ी तक क्या पाए जाते हैं, पार्श्व नेत्रक पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं, पार्श्व जो लेटरल जो आईज होती हैं, क्या है, जो लेटरल जो आईज होती हैं वो क्या है, दो से लेकर पांच जोड़ी तक पाई जाती हैं। ये जो अपन देख रहे हैं इसको, ठीक है, ये क्या है, दो से लेकर पांच जोड़ी तक क्या पाई जाती हैं, इसके अंदर पार्श्व नेत्र पाए जाते हैं, तथा दो इसके अंदर क्या पाए जाते हैं, सरल नेत्र पाए जाते हैं। दो क्या पाए जाते हैं इसके अंदर, सरल नेत्र पाए जाते हैं। ठीक है, अब देखिए इसमें चार जोड़ी क्या होती हैं, चलन टांगे होती हैं। चार जोड़ी क्या होती हैं इसके अंदर, चलन टांगे होती हैं, वॉकिंग लेग्स होती हैं, जिसके माध्यम से क्या है, देखो अपन बात कर रहे थे हैबिट और हैबिटेट की। हैबिट और हैबिटेट में देखा था ये दिन रात के दिन के समय तो क्या है, पत्थरों के दरारों के बीच क्या है, फंसा रहता है, ठीक है। और रात के समय क्या है, ये वहां से बाहर आता है अपने खाने की तलाश में, ठीक है। तो इसके अंदर चलने के लिए क्या पाई जाती हैं, चार जोड़ी चलन टांगें पाई जाती हैं। कितने जोड़ी चलन टांगें पाई जाती हैं इसके अंदर? चार जोड़ी चलन टांगें पाई जाती हैं, ठीक है। तो चार जोड़ी क्या पाई जाती हैं इसके अंदर? चलन टांगें पाई जाती हैं, ठीक है। वॉकिंग लेग्स जो ये दिखाई दे रहे हैं, ये क्या है? वॉकिंग लेग्स, ठीक है। अब मुख के दोनों ओर क्या पाया जाता है? एक एक क्या पाई जाती हैं? कैलिसरी पाई जाती हैं। क्या पाई जाती हैं? मुख के मुख के दोनों ओर एक एक, ये जो माउथ है, बीच वाला पोर्शन क्या है इसका? माउथ है, और माउथ के दोनों ओर क्या है? एक एक क्या पाई जाती हैं? कैलिसरी पाई जाती है। क्या पाई जाती हैं? कैलिसरी पाई जाती हैं, ठीक है। इससे आगे वाले जब अपन बात करते हैं, इसका दूसरा क्या हो जाएगा? इसके अंदर पहला तो क्या था इसके अंदर? प्रोसोमा। इसका नाम क्या था? प्रोसोमा, या अपन ने बात करी प्रोसोमा या सिरोवक्स, ठीक है। और दूसरा क्या आता है इसका, अपन बात करते हैं इसके अंदर किसकी, इसका अगला जो भाग आता है वो क्या आता है इसका? एब्डोमिन। क्या आता है? एब्डोमिन या ओफिस्टोसोमा। क्या आता है? एब्डोमिन या ओफिस्टोसोमा, ठीक है। अगला भाग क्या आता है इसका? ओफिस्टोसोमा, ठीक है। सबसे पहले देखी थी अनुकाय, क्या है ये? दूसरा भाग क्या कहलाएगा इसका? अनुकाय। क्या कहलाएगा? अनुकाय, या इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं? ऑफिस्थोसोमा। क्या बोलते हैं? ऑफिस्थोसोमा, ठीक है। अब जो ये ऑफिस्थोसोमा होगा, क्या है? ऑफिस्थोसोमा होगा, ये कितने भागों में बटा रहेगा? दो भागों में। कितने भागों में बटा रहेगा? दो भागों में, जिसमें पहला तो क्या होगा? मीजोसोमा, और दूसरा क्या होगा? मेटासोमा। देखिए ये वाला जो पूरा का पूरा पोर्शन है ये इसका क्या कहलाता है? एब्डोमेन। क्या कहलाता है? एब्डोमेन। ये इसका जो ये वाला पोर्शन है ये क्या कहलाता है इसका? एब्डोमेन। क्या कहलाता है? एब्डोमेन या ऑफिस्थोसोमा। क्या कहलाता है? एब्डोमेन या ऑफिस्थोसोमा कहलाता है, ठीक है। अब सबसे पहले बात करते हैं अपन मीजोसोमा की। किसकी बात करते हैं? मीजोसोमा की। मीजोसोमा किसके पार्ट्स हैं? ऑफिस्थोसोमा का। ऑफिस्थोसोमा का पहला पार्ट कौन सा है? मीजोसोमा या मध्य काय। मध्य काय या मीजोसोमा, मध्य काय या मीजोसोमा, ठीक है। अब देखिए मीजोसोमा की बात करते हैं तो ये अब दिखने से ही लग रहा है कि अपने को ये कैसा भाग होता है, चौड़ा भाग होता है, ठीक है, जो क्या कहलाता है? उदर।